सब्सक्राइब एक बार फिर से हम जुड़ चुके हैं वापस आपनी सप्लिमेंटरी इंग्लिश को स्टड़ी करते करने के लिए कलास्क है हमारी सिख्स बुक का नाम है एपक्ट विद दसन और फॉर्चुनेटली यह हमारा फाइनल चैप्टर है एंड इस चैप्टर का नाम भी है एपक्ट विद दसन और इस पूरे जो बुक है इसकी आज आखरी वीडियो है एनिवे अगर कहीं पे आपको कोई धिकत रह रहेगी कहीं पर परशानी रहेगी आप बता सकते हैं हम उसके लिए जो है एक क्लेरिफ के क्लेरिफकेशन की वीडियो जा कोछा कर छूट गया है हमसे हम उसके लिए जरूर बनाएंगे एनिवे यहां पे जो हमारा पहला क्वास्चन है इसका इपक्ट विद दसन जो हमारी स्टोरी है वाट डिड़ दफजेशन आस्क साइधास मदर टू डू गैट वैल जो फजेशन होता है जो डाक्टर होता है वो साइधा की मदर से क्या कहता है ठीक होने के लिए एड़ देर एडवाइस खालपार क्या उसकी नसिएत उसे काम करती है इफ नाट वाइ अगर नह नार्मल फुड जो फजेशन था पहले ठीक है ना जो स्पेशलेस्ट डाक्टर के आने से पहले जो फजेशन था उसकी बात हो रही है यहां पर उसने क्या कहा था कि नार्मल जो फुड है नहीं खानी शी वास गिवन स्ट्रिक्ट आर्डर तू स्टे कंफाइन टू हर समाल उसको जा स्ट्रिक्ट आर्डर दिया गया कि एक रूम के अंदर चोटे से रूम के अंदर वो बंद रखे विद डूर्स एंड विंडोस फास्टन उसके जो खिडियां दरवाजें हैं बिल्कुल बंद करके रखे इंदा लैक आफ संशायन एंड फ्रेश एर टू ब्रीथ है तो इसको हम पैराग्राफ देंगे पहले लिखेंगे नो ठीक है ना उसकी जो एडवाइस है वो हल्प नहीं करती इफ नाट वाई ठीक है ना इफ नाट वाई बिकाज संहले इंड फ्रेश इर अर इंपार्टरंट इंपार्टर्ट पार गुड़ हैल्थ खीक है यह हमने क्यों लिखा क्योंकि इस ने जो है यहां तक के का आंसर लिखा हुआ है यहां तक के इससे आगे का आंसर जो है जहां पे छूटा हुआ है, ठीक है ना, इसलिए जो मैंने लिखा, did their advice help are, no, मैंने लिखा, no, उसकी advice ने उसको help नहीं किया, इसको हम पहर अगर आप देख लेखें, if not why, तो because, क्योंकि sunlight जो और fresh air जो है, यह important है, good health के लिए, यही उसने बंद कर दी, तो कहां उसको help होगी, ठीक है, question number second, what did the specialist prescribe in addition to medicine, जो specialist है, ठीक है न, medicine देने के अलावा उसने क्या चीज़ प्रिसक्राइब की, ठीक है न, तो यह है, question number second, in addition to prescription, in addition to medicine, the specialist prescribed साईदा's mother to sit in the sun from eight to nine, ठीक है न, in the morning, तो specialist ने medicine देने के अलावा क्या किया, उसको प्रिसक्राइब किया साईदा की मदर को, कि वो 8, 8 बज़े से 9 बज़े तक दूप में बैठे, he said the sunshine and fresh air are more important than medicine, उसने बताया के, जो sunshine है, जो सूरज की, जो रोशनी है, सूरज की करने हैं, और जो fresh air है, यह बहुत ज्यादा जुरूरी है, medicine से भी, ठीक है न, question number third, what did Sida tell the sun rays to do? ठीक है न, साईदा जो है, sun rays को क्या करने को कहती है, ठीक है, साईदा requested the sun rays to appear in the next morning with lots of warmth and brightness, so that her mother could sit in the sun, ठीक है, साईदा जो है, request करती है, किस से, sun rays से के, दूसरी सुबह, जो है, बहुत सी गर्मी के साथ, वो जो है, आनी चाहिए, बादलों, बादलों से निकल कर, ता कि उसकी जो मदर्ख है, ठीक है न, ता कि उसकी जो मदर्ख है, वो सूरज की रोशनी के नीचे बैठ सके, क्योंकि उसका अलाज़ ही उसी में अब था, क्योंकि नेचे आएंगी, और उसकी जो में पेस लिए जाना चाहती थी, क्योंकि सुन रेज ने साइदा से जो है, प्रामस किया था, कि नेक्स डे वो नीचे आएंगी, और उसकी जो मा भिमार है, उसकी हलप करेंगी, ता कि वो ठीक हो पाए, तो कीप देर प्रामस, देफोर सट देर, देर, वे थो धरो धार क्लाउट्स, ठीक है न, अपना जो है, वादा पूरा करते हुए, जो है, वो जो धार कलाउट थे, उनको चीरते हुए, नीचे आती है, ठीक है न, दूसरे दिन, देन उसके बाद, जहां पर हमें जाते-जाते काह रहा है, हमसे कुछ क्वाशन पूछ रहा है, जो हमें लिखने लिखने नहीं है, जिस्ट हमें इनका खुद से ही रिपलाई करना है, वाट इस यू आर ओन फर्मूला फार कीपिंग गुड हैल्थ, आपका अपना क्या तरीका है, गुड हेल्थ रखने के लिए, ठीक है ना, Who would you recommend to be to a patient in your neighborhood, अगर आपके प्रोस में कोई बहिमार हो जाता है, तो आप उस को क्या बोलोगे, वो किस के पास चाहिए, किसी physician के पास चाहिए, और किसी specialist के पास चाहिए, the physician contacted first, are the specialist contacted first, अगर तुम्हारे प्रोस में कोई बिमार हो जाए तो आप उसको क्या बोलोगे फिजिशन के पास पहले जाओ जिए के स्पेशलिस्ट के पास पहले जाओ ठीक है न ग्यू रीजन्स फार्जुर चोईस आप जो है उसका रीजन्स बताओ ठीक है न तो अगर होगा तो पहले हम किस के पास बैज़ दे फिजिशन के पास वहां से ठीक नहीं होगा तो फिर हम उसको बोलेंगे आप स्पेशलिस्ट के पास जाओ अगर कोई ऐसा patient होगा जिसका हमें पता चलेगा कि ये वाला जो है इसको एक particular किसम की बिमारी है जो physician से ठीक नहीं होगी तो हम उसको किस के पास बेजेंगे specialist के पास बेजेंगे ठीक है इसके अलावा भी जो दूसरे जो चीजे हैं आप उनका भी सोचो आप कब चाहते हो कि सूरो जाना चाहिए जिस दिन आप जो है पिकनिक जाते हो उस दिन तो आप चाहोगे नहीं के बारश हो या जिस दिन आपका किरके मैच होता है तो उस दिन भी आए थिंक आप नहीं चाहोगे कि उस दिन भी बारश हो तो उस दिन भी जो है आप चाहोगे कि उस दिन लेकर ना उन बुक्स की explanation जो है उनको detail में studies लेकर आएंगे but तिल दिन make sure कि आप channel को subscribe करें and हमारे साथ चोड़े रहें ठीक है कोई भी issue हो problem हो do let me know